कैसे हो दोस्तों? मैं फिर कहूँगा, जैसी करनी वैसी भरनी। जो लोग अमित शाह को चाहते हैं, अमित शाह के सपोर्टर हैं, BJP वाले हैं, वो लोग इस वीडियो को ज़रूर देखिए, क्योंकि मैं बताऊंगा कि अमित शाह गए थे chennai, वहां पर चुनाव प्रचार हो या कुछ भी हो, क्योंकि चार पाँच महीने के बाद वहां पर चुनाव होना है, तो वहां पर गए थे अमित शाह। तो कुछ लोग चप्पल फेंका, अपना कार्ड फेंका अमित शाह पर। तो chennai वालों का गुस्सा देखिए, इतने बड़े Home minister Amit Shah, लेकिन वो डरे नहीं, चप्पल कार्ड पता नहीं क्या क्या फेंक दिए। और सिर्फ chennai वालों का गुस्सा नहीं है, पूरे देश के लोगों पर गुस्सा है। दोस्तों मैं आपको बताऊंगा, मैंने एक वीडियो डाली थी अमित शाह के बारे में, तो लगभग सात लाख लोगों ने देखा है। उसका वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। और सैंतीस लोगों ने कमेंट किया है। अब उस कमेंट में, उस कमेंट में आधे लोग नहीं, पचास परसेंट लोग नहीं, सत्तर नहीं, लगभग सभी लोग अमित शाह के खिलाफ कमेंट किए हैं। उन्हें जूते चप्पल के बारे में मारने की बात कही है कमेंट में, और गाली भी दी है। आप सोच सकते हैं पूरे देश में किस तरह BJP के खिलाफ हैं लोग और गुस्सा निकाल रहे हैं। और शायद आपको पता होगा कि बिहार में BJP वालों को गांव में घुसने नहीं दे रहे थे और किसी नेता पर लोगों ने गोबर फेंक कर गुस्से का इजहार किया। लेकिन दोस्तों सबसे बड़ी बात और अच्छी बात, इंटरेस्टिंग बात, अगर आप अमित शाह BJP को, मोदी को विरोध करना चाहते हैं, अगर BJP वालों से, BJP के प्रवक्ता से, उनके चमचे से अगर बातों में जीतना चाहते हैं, उनकी बोलती बंद कर देना चाहते हैं, तो एक जवाब, एक सवाल मैं आप लोगों को बता देता हूं। पान की दुकान पर, चाय की दुकान पर वो बात अगर आप कह दीजिएगा तो BJP वालों की जबान लड़खड़ा जाएगी और मुंह बिल्कुल काला हो जाएगा। अगर आपसे कहे कहीं भी पान की दुकान पर या चाय की दुकान पर कि मोदी बहुत बड़े अच्छे आदमी हैं, अमित शाह बहुत बड़े अच्छे आदमी हैं, तो अगर आप वहां पर मोदी और अमित शाह को विरोध करना चाहते हैं, उनकी पार्टी को, उनके चमचे और BJP वालों को हराना चाहते हैं, तो आप उनसे सिर्फ एक सवाल कर दीजिएगा कि पंद्रह लाख लाओ। वो पंद्रह लाख कहाँ है जो मोदी जी ने वादा किया है? अगर आप उनकी तरफदारी कर रहे हैं तो पंद्रह लाख दिला दो, पंद्रह लाख लाओ, उनकी जबान बिल्कुल लड़खड़ा जाएगी और मुंह काला हो जाएगा। chennai में इसी तरह हुआ, अमित शाह से बीस साल का नहीं, तीस साल का नहीं, एक बुजुर्ग, लगभग सत्तर साल का बुजुर्ग सवाल कर लिया अमित शाह से पंद्रह लाख के बारे में, तो उनकी जबान लड़खड़ा गई, बौखला गए, वहां पर बवाल हो गया, भगदड़ मच गई और उस बुजुर्ग को, उस इंसान को पकड़ करके जेल में डाल दिया। देखिए अमित शाह का काम। तो दोस्तों अगर उस वीडियो को देखना चाहते हैं जिसमें इसी चैनल में डाला हूं, सात लाख लोगों ने, लगभग सात लाख लोगों ने देखा है और 600 लोगों ने कमेंट किया है, गालियां दी है। अगर आप देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में जा कर के उस वीडियो को देख सकते हैं। और आप भी क्या कहना चाहते हैं अमित शाह के बारे में, आप भी कहिए। और insaniat Tv को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए।